जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है study 24 with Vivek YouTube channel पे। जैसा कि आज है 4 जून और आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे 4 जून के इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप इंडिया में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो 4 से 5 नंबर के करंट अफेयर के क्वेश्चंस प्रत्येक एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। और दोस्तों साथ ही आप इस लोग वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोग चैनल पर नए सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो की नोटिफिकेशन जिससे आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज की शानदार क्लास और 4 जून के करंट अफेयर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखेंगे, हाल ही में चर्चा में रहा माँ तुझे प्रणाम योजना का संबंध किस राज्य से है? With which state in the Maa Tujhe Pranam Yojana which was in discussion recently. तो दोस्तों मध्य प्रदेश राइट आंसर क्या है? Option number C MP Madhya Pradesh. हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार की योजना माँ तुझे प्रणाम के तहत 120 बालिकाओं को बाघा हुगेसी बॉर्डर पर पुनः प्रारंभ 2022 पहले 2023 में लॉन्च की गई थी। माँ तुझे प्रणाम योजना का उद्देश्य राज्य के लोगों के बीच राष्ट्रवाद की भावना या देशभक्त की भावना को बढ़ावा देना है। राज्य सरकार के माँ तुझे प्रणाम योजना के अंतर्गत बेटी की बेटियों प्रदेश की बेटियों को अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सैन्य गतिविधियों की जानकारी प्रदान की जाती है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने माँ तुझे प्रणाम योजना के अंतर्गत 120 बालिकाओं को बाघा हुसैनी बॉर्डर पर तैनात किया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दोस्तों 2, लातविया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? Who has become in the new president of the Latvia. तो दोस्तों लताविया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं दोस्तों? तो ये बने हैं अली खान इस्माइलोव, यानी option number B right answer है। एंटोनियो कोस्टा पुर्तगाल के प्रधानमंत्री बने हैं। अली खान इस्माइलोव कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने हैं। जोको विडोडो इंडोनेशिया के प्रधानमंत्री बने हैं। और एडगर्स रिसवेंस बात करें दोस्तों तो ये बने हैं लताविया के नए राष्ट्रपति। दोस्तों बात लताविया की हुई है तो लताविया की कैपिटल क्या है? रीगा है, मुद्रा यूरो है, प्रधानमंत्री क्रिंजिस कैरिस हैं और इससे सोवियत संघ पतन के साथ 1991 में स्वतंत्रता हासिल की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, हॉकी में पुरुष जूनियर एशिया कप 2023 किसने जीता? Who has won the men's junior Asia cup 2023। तो दोस्तों अपना देश इंडिया भारत ने जीता है। तो दोस्तों भारत ने 2022 में बात करें किसने जीता है तो नीदरलैंड ने, जर्मनी 2023 का विश्व कप जीता, बेल्जियम 2026 वर्ल्ड डब्ल्यूसी बेल्जियम और नीदरलैंड में होगा। भारत ने ओमान के सलाल में आयोजित फाइनल में पाकिस्तान को 2-1 से हराकर हॉकी में पुरुष जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब अपने नाम जीता है। नेक्स्ट है दोस्तों question number 4, steel authority of India यानी कि सेल।
के नए एमडी और अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the new chairman and MD of Steel Authority of India Limited SAIL. दोस्तों तो किसको चुना गया है स्टील अथॉरिटी इंडिया का दोस्तों नया एमडी और सीईओ? तो दोस्तों चुना गया है अमरेंद्र प्रकाश, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या है, राइट आंसर है। क्लियर दोस्तों, Steel Authority of India Limited SAIL इन स्थापना की बात करें तो 1954 में, 19 जनवरी 1954 में हुई। मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। सीईओ सोमा मंडल हैं और सोमा मंडल सेल की पहला महिला सीईओ हैं। भारत में स्टील बनाने वाली एक प्रमुख कंपनी है सेल और उद्देश्य देश में इस्पात के विकास और उत्पादन को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट दोस्तों देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, सेलेस्टे साउलो किस संगठन की पहली महिला महासचिव बनी? Celeste Saulo has become the first female general secretary of which organisation? दोस्तों किसकी बनी है? तो विश्व मौसम संगठन की। किसकी बनी है? विश्व मौसम संगठन की बनी है दोस्तों। तो स्थापना बात करें यदि विश्व मौसम संगठन की तो 1873 में हुई थी, अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? Where will in the recognise office the Universal Postal Union be setup? दोस्तों तो नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर वन क्या है दोस्तों, राइट आंसर है। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का नई दिल्ली में क्षेत्रीय कार्यालय स्थापित करने के लिए हाल ही में कैबिनेट के द्वारा इसको मंजूरी दी गई है, दी गई है और नई दिल्ली में इसकी स्थापना की जाएगी। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के बारे में बात करें तो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन 1874 में बर्न की संधि के तहत स्थापित किया गया था और इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें नंबर सेवन, किस एयरलाइंस को पर्यावरण एयरलाइंस ऑफ द ईयर 2023 चुना गया? Which airline has been name the environmental airline of the year 2023? दोस्तों यूएई की राष्ट्रीय एयरलाइन एतिहाद एयरवेज को, Etihad Airways option number B यहाँ पे राइट आंसर है। तो यूएई की राष्ट्रीय एयरलाइन एतिहाद एयरवेज को एयरलाइन रेटिंग पुरस्कार में लगातार दूसरे वर्ष 2023 की पर्यावरण एयरलाइन से नामित किया गया। एतिहाद टॉप टेन एयरलाइन श्रेणी में तीसरे स्थान पर है। एतिहाद एविएशन ग्रुप इसका मालिक है। सीईओ एल्टो नेक्स हैं और editor in chief Jeffrey Thomas हैं। नेक्स्ट है question number eight, Motihari अमेलगंज तेल पाइपलाइन के फेज टू का शिलान्यास हाल ही में किया गया। यह भारत के किस देश की संयुक्त परियोजना है? तो भारत और नेपाल, ऑप्शन नंबर सी क्या है? राइट आंसर है। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने संयुक्त रूप से नेपाल और भारत के बीच मोतिहारी अमेलगंज तेल पाइपलाइन के फेज टू का शिलान्यास किया। इस परियोजना की शुरुआत 10 दिसंबर 2019 को की गई थी, जो कि दक्षिण एशिया की पहली सीमा पार जाने वाली पेट्रोलियम उत्पादों की पाइपलाइन परियोजना थी। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर देखेंगे नाइन। हाल ही में जारी हुआ वैश्विक दासता सूचांक द ग्लोबल स्लेवरी इंडेक्स 2023 के अनुसार सर्वाधिक दासता किस देश में है? According to the recently release the global slavery index 2023 which country has maximum slavery? तो दोस्तों कौन सी कंट्री दोस्तों है? तो बात करेंगे उत्तर Korea, option number A right answer है। वॉक फ्री फाउंडेशन की एक नई रिपोर्ट वैश्विक दासता सूचकांक वैश्विक स्तर पर आधुनिक दासता को बढ़ते प्रचलन पर प्रकाश डालती है। रिपोर्ट के अनुसार ऐसी स्थितियों में रहने वाले लोगों की संख्या 50 मिलियन के पार पहुंच गई है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, जो कि आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। केंद्र सरकार ऑफ फॉर सेल के लिए जरिए कोल इंडिया में कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी बेचने की योजना बना रही है? The central government is planning sale with the percentage stake in Coal India through offer for the sale दोस्तों तो फाइव परसेंट ऑप्शन नंबर बी क्या है? राइट आंसर है। तो ये थे दोस्तों इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन 4 जून के, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और इसकी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से जाकर डा-, जरूर डाउनलोड करें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डे की करंट अफेयर की क्लास।